आईए लाब को जानने के बाद हम आगे बढ़ते हैं और इनकी कुछ जो लिमिटेशन्स हैं उनको जानने की कोशिश करते हैं कि ऐसी कौन-कौन सी सीमाएं हैं जो कि फ्रेंचाइजी या फ्रेंचाइजर के दृष्टिकोंड से इनकी सीमाओं के अंतरगत आते हैं जैसे कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं ख्याती का जोखिम सबसे इंपॉर्टन चीज है कि अगर आप देखें तो जो फ्रेंचाइजर होता है वो व्यक्ति होता है जो एक विश्वास के तहत अपने बनाए गए उत्पाद या सेवा के लिए उन व्यक्तियों के साथ एक अग किट में उतारा जाएगा और या उसी जो उसकी सेवा की देने की क्वालिटी है उसकी क्वालिटी को मेंटेन रखा जाएगा और उनसे कस्टमर्स की जो नीड है उनकी आवर्शक्ताएं हैं न कि उनको पूरा किया जाएगा साथ ही साथ जो भोगता है उनको संतुष्ट भी अगर वो फ्रेंचाइजी पूरी तरीके से काम नहीं करते तो यहां पर उनको उनके ख्याती का जोखिम उठाना पड़ता है क्योंकि नहीं केवल उनका नाम खराब होता है साथ ही साथ जो उस ब्रैंड पर उन कस्टमर्स का विश्वास था प्रस्ट था वो तूट जाता है त तब उस ब्रैंड की हम कह सकते हैं ब्रैंड इमेज डाउन होती है और वो बिजनस जो है जो अभी उपर चल रहा है वो सीधा नीचे आ सकता है तो यही है क्याती का जोखिम आगे बढ़ते हैं दूसरा जो इसकी लिमिटेशन है वो है बड़ी मात्रा में वेर इसमें हमने द प्रचाइज के लिए अपने प्रड़क्ट के लिए और वो सारी फ्रेंचाइजियों के लिए एक जैसे होते हैं तो बिल्कुल सही लेकिन यहां पर जो विया होते हैं वह इतने भी छोटें नहीं होते हैं मतलब अगर बड़ी मात्रा में वेर कर रहे हैं तो आय भी उसी तर पुरा जो कह सकते हैं डिपेंड करता है कि उनका जो बिजनस है या उनका विवसाय है उनको जिन्होंने फ्रेंचाइजी दी हुई है क्या वो तरीके से उस कारी को कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं और उनसे सही मात्रा में प्रॉफिट जो है वो आन कर रहे हैं या नहीं कर रह फ्रेंचाइजी कॉंट्राक्ट में रहे या दिये हुए पिरियड तक फ्रेंचाइजी रहे लेकिन इसके была यह भी हो सकता है यह भी सुनिशुत क्या स्था कि उन्होंने उस व्यावसाय के बारे में उस फ्रेंचाइजी में रहते रहते सारी जानकारियां इकत्रित कर ली उसमें कौन-कौन सी समस्याइं आती हैं कितना प्रॉफिट आ सकता है सब कुछ जान लिया तो उन्होंने फिर क्या किया कि वो फ्रंचाइजी बंद कर दी और अपने ही स्वयम उस कारे में मिल गए या उस कारे को करना शुरू कर दी अब उन्होंने किसी भी ब्रैंड की फ्रंचाइजी नहीं ली है और उसी श्रितन में वो व्यवसाय करना चालू कर दिया उन्होंने तो यहां पर प्रतियोगियों का जन्म हो जाता है आए आगे वढ़ते हैं और फ्रंचाइजी के सीमाओं को जानते हैं पहली सीमा जो है इसमें पहली सीमा जो है स्वतंतरता का आभाव बिल्कुल सही बात है क्योंकि फ्रंचाइजर जो होता है वो पूरी तरीके से क्या कर देता है फ्रंचाइजी को बांध देता है वो अपने जो स्टांडर्ड्स जो कहता है मानक हम कह सक सेट करता है business standards उन business standards के अंतरगत वो क्या करता है उन franchises को बांदेता उनहीं नियम कानुनों को मानते हुए उनको वह वियविसाय आगे बनाना पड़ता है उसमें वो कुछ भी चेंज नहीं कर सकते तो इस तरीके से वहां पर स्वतंतरता का अभव पाए जाता है, दूसरी चीज, फीस का भार, देखे हर ब्रैंड या हर उत्पाद या सेवा, यह हम बात कर रहे हैं, उसकी फ्रेंचाइजी फीस अलग है, तो कहीं न कहीं इस फीस का भार जो होता है, वो फ्रेंचाइजी पर पड़ता है, अगली जो सीम क्रिवा पर इसकी सीमा है वह अंत्मी यह से laboratories करेंजर के साथ किसी अग्रिमेंट में हैं, कंट्राक्ट में हैं, तो इस थिती में क्या होगा, वह अपने जो व्यवसाय के जितने भी वह उचित, कह सकते हैं, वैल्यूस को हस्तरांतरत करना चाहे, या अपनी जगा वह फ्रेंचाइजी किसी और को बनाना चाहे, इस प्रकार का हस्तांतरन वह नह फिरीकल से हमने देखा कि Franchising की दृश्व कॉन से किया क्या सीमाई उत्वन होती है आगे बढ़ते हैं और Franchising को जान लिया हमने अब हम देखते हैं कि Histo क्या है Licensing में डेखेंग बच्छों देखें दो देश होते हैं एक देश जिसमें की challenge देने वाला होता है जिसे हम licensor कहते हैं और दूसरा दे जिसमें license लेने वाला होता है जिसे हम license कहते हैं ठीक है इसमें ये क्या करते हैं ये अपने नाम, patent, trademark, तक्नी, copyright, विपनन, आधी का प्रियोग उस द्वारा उत्पादित, उत्पादों के लिए करने का license प्रदान करते हैं इन में ये जो एक fees लेते हैं हम कह सकते हैं किनसे license से कि हमने आपको क्योंकि license दिया है तो आपको इसके विज में हमें पारिश्रमिक्या देनी पड़ेगी एक fees decided होती है वो उनको देनी पड़ते हैं इसमें जो कुछ विकास शील देशों में ये विक्री के पांच प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकते हैं और दूसरी चीज़ अंतराष्ट्री विवसाय में इस तरीकी का जो प्रयोग है वो प्रायर कुछ बिंदूं में किया जाता है या कुछ स्थितियों में किया जाता है हम कह सकते हैं जो कुछ स्थितियां है वो कुछ इस प्रकार है जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं पहले सिती है जब आयतक देश की सरकार के आयतों पर प्रतिबंद लगाया जाए दूसरी सिती है जब विदेश के पूंजी विन्योग ना करना हो तीसरी सितीं है जब विदेशी बाजार की अधिग जानकारी ना हो चौथी शितीं है जब देश की सरकार विदेशी स्वामित मैं उसे बचना चाहती हो और पांच्वीraz और अंतिम सितीं है जब कंपनी के नाम की विदेशी बाजारों में पूरी पहचान हो तो ये कुछ स्थितियां हैं जो कि यह डिसाइड करती है कि अंतराश्च्री विवसार में इस तरह की जो प्रियोग है वो किन-किन सतियों में किये जाएंगे बच्चों इन में एक बात आती है आयात एवं निर्यात की अब आयात और निर्यात होता क्या है Import and Export जब भी कोई देश अपने पास की उपलब्द वस्तूों को दूसरे देश में भेजता है उनको SELL करता है उसे हम क्या कहते है निरियात करना Export करना आयात क्या होता है हम अगर दूसरे देशों से किनी वस्तूों को मंगवाते हैं खरीते हैं तो वह क्या होंगी? आयात होंगी. इससे हम import कहते हैं. अब आयात और निर्यात को जानने के बाद हम देखते हैं कि आयात एम निर्यात से होने वाले लाब क्या-क्या हैं. जो अंतराश्रे बाजार में प्रवेश करने का सबसे अधिक आसान तरीका यही है. दूसरी चीज अन्य देशों में सईयंत्र एंव मशीनरी की स्थापना करने की इसमें आवश्यक्ता नहीं होती तीसरी चीज आयात एंव निरियात में अंतराश्ठी वैवसाह में प्रवेश के अन्य तरीकों से भी जोखिम होता है और चौती चीज अन्य विदियों की तुलना में इस विदी में लेन देन पूर्ण करने में कम समय लगता है सिंपल सिंपल बाते हैं अगर आप गौर करें तो आयात और निर्यात में का जो यह तरीका है या इंटरनाशनल बिजनस के कॉंसेप्ट में बिजनस में अंदर आने का तरीका है बहुत ही सिंपल है हम क्या सकते हैं क्योंकि इसमें आपको निर्मान कारे में जो है किसी भी प्रकार का इंवेस्टमेंट प्लान करने की ज़रूरत नहीं है दूसरी चीज यहां पर बहुत बड़े इंवेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं जैसे कि आपको प्लान लगाने की ज़रूरत नहीं मशीने लगाने की ज़रूरत नहीं और तीसरी चीज अन्य विदियों की तुलना में इस विदी में जो लेंदेन होता है बहुत ही एजी रूप में हो जाता है तो कुछ यह कारण हैं जो कि हम जिने हम आयात और निरियात के लाभों के अंतरगत इनको ले सकते हैं आयात और निरियात के अंतरगत अगर हम कुछ हानियों को देखें या लिमिटेशन को देखें तो वो कुछ इस प्रकार से भी हो सकती हैं कि जो आयात और निरियात में जो पैकेजिंग और बीमा पर जो खर्च होता है वो अधिक होता है तो यह जो हम आयात करवा रहे हैं तो अयात करने वरी जो कंप्री है उस पर यह लोड पड़ेगा है ना अरं अगर कॉस्टम डियूति की बात करें तो यहाँ पर जो कस्टम डियू टी होती protections होती है, जटिल होती है जिसे की बहुत समय लगता है उन वस्तुओं को एक देश से दूसरे देश तक पहुंचने में तीसरी चीज होती है आयात पर कई बार प्रतिबंद लगाए दिया एता है लेकिन जॉइंट वेंचर और के तहत इन तरह के अंतराश्य व्यवसाय को बढ़ाव मिलता है तो अगर हम निशकर्श निकालें कि अगर हम अंतराश्य व्यवसाय की बात कर रहे हैं तो कुछ यह तरीके होते हैं जो की आसान तरीके से अंतराश्य व्यवसाय के अंतरगत आने में जो है लोगों की या आये अब हम संयुक्त साहस को जानते हैं। जब दो व्यवसाई उपक्रम सामुहिक उद्देश व आपसी लाव के लिए खटे होते हैं, तो संयुक्त साहस का जन्म होता है। ये दो उपक्रम नीजी सरकारी तथा विदेशी कंपनी हो सकते हैं। प्रबंद में भाविदारी होता है। इसके अंतरकत आयातक देश की कंपनी के साथ मिलकर व्यवसाई किया जाता है। अंतराश्ट्री व्यवसाई के इस माध्यम को अपनाय जाने के लिए निमनिखित का रहा है। जब एक कंपनी अंतराश्ट्री स्थर पर व्यवसाई करना चाहती है लेकिन उसके पास पूंझी वा मानव शक्ति की कमी जब यह महसूस करें कि आयातक देश के स्थानी साज़ेदार के साथ लाबदायक रहे झाल जर्क कंपणी आया तक स्थानी साज़ेदार के वित्रण व्यवस्ता यानि डिस्टिब्यूशन सिस्टम का लाब उठाने की इच्छे को संक्षेप में अगर हम कहें तो अंतराश्ट्री व्यवसाय के माध्यम के रूप में संयुक्त साहस से व्यवसाय का विस्तार संभव है तथा विदेशी बाजारों तक आसानी से पहुंचाया जा सकता है दूसरी और इससे दूरस्त स्थान पर स्थ होने के कारण पादन वविपणन क्रियां वह स्वतंत्रत्त वपर्याप्त नियत्म अंतरण प्राप्त न होने से हानी भी हो सकती है संयोग तो उपक्रम निम्ण के लिए बनाए जा सकते हैं आई एह हम देखते हैं कि कि जो संयोग तो उपक्रम हैं वो किले बनाए जाते हैं पहला है विदेश tillshy कंपणी में अपना ता स्थापित करने के लिए साईयूकट उपकरम सम्झहाते कि इन के लिए बनाये जा सकते हैं ? ःब्देश्यी पून्जी को अपने देश में लगा कर करका लाब उठाना देय। के लिए अब हम देखते हैं कि संयुक्त उपकरम विदेश में किन के लिए बनाए जा सकते हैं तो विदेशी उत्पादन एवं सेवास विधाओं में बढ़ोत्री करने के लिए आवशक कच्छे माल की पूर्ती में व्रद्धी के लिए और देश के आर्थिक विकास में अब हम देखते हैं कि संयुक्त उपकरम के लाब क्या है तो संयुक्त उपकरम के लाब हम देख रहे हैं जिसमें पहला लाब है संयुक्त उपकरम द्वारा एक बड़ी परियोजना जिसमें विशाल पुंजी की आवशक्ता हो तारंब करना संभव हो जाता है नई परियोज श्री विवसाय करने का अफसर्न पुदान करता है संयुक्त उपकरम में स्थानिय सहसाजी को फायदा हो जाता है क्योंकि विदेशी सहसाजी नई परियोजनों में विदेशी पुंजी इवन प्रॉध्यों की का योगदान करता है पांचवा अगर हम बिंदू देखें तो विदेशी सरसाजी को भी फायदा हो जाता है क्योंकि इस्थानिय सरसाजी को मेजबान देश के आर्थिक सामाजिक एम राजनेतिक वातावरण की जान कर लिए और अंतिम लाब अगर हम देखें तो एक बहर अश्ट्री कंपनी के होगी शक्ति बढ़ जाता है अब हमने जॉइंट वेंचर यानि संयुक्त साहस को जान लिए आए आगे बढ़ते हैं पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी की स्थापना के बारे में जानते हैं जिसे हम इंगलिश में कहते हैं सेटिंग अप होली ओन सब सिरीज तो कंपनी के पास होती हैं जो कंपनीयां विदेशी बाजार में दीवकाल तक अपनी पस्ती दर्च कराना चाहती हैं वे विदेशों में पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनीयों की स्थापना करती हैं इस माध्यम के अंतरगत विदेश में नी उत्पादन एवं विपनन क्रियां संयचालिक की जाती हैं उत्पादन एवं अन्य लागतिय त्टा सरकारी नीकिया अंतराष्ट्राइव विवसाय के इस प्रारूप को प्रुप साहित करती हैं इस प्रारूप के मुख्यलाब निमलिकित हैं जो हम आपके स्क्रीन पर देख रहे हैं पहला है उत्पादन एवं क्वालिटी पर पोन नियंत्रन रहता है दूसरा संभावित प्रतियोगियों के विकास का जोकिम नहीं है अगर हम इनकी कुछ सीमाएं देखें तो वो कुछ इस प्रकार है कुशल श्रमिकों की कमी अधिक व विदेशी बाजार की अधिक जानकारी नहोंना और विदेशी सिरकार का सयोग प्रात्तन होना तो संभ्षेप में कहा जा सकता है कि कमपनियां वित्य वो प्रबंदकी दिरिष्टी से सुद्रिध हैं और लंबे समय तक विदेशी बाजार में रहना चाहती हैं। उनके लिए अंतराश्ट्री व्यविसाय का यह माध्यम एक अच्छा विकल्प विश्वे व्यापार संगठन का अर्थ एवं स्थापना देखते हैं तो विश्वे व्यापार संगठन WTO World Trade Organization जो WTO है वो गैट का स्थान लेने वाले विश्व मानिता प्राप्त एक व्यापार संगठन है जो अंतराश्ट्रे व्यापार को प्रोथसाहित करने के लिए नई तृष्टी वो अधिक शक्तियां लिए हुए हैं एक जिन्वरी से 1995 को 124 देश विश्व्यापार संगठन के सदस्य थे और मई 2009 में यह संख्या बढ़कर 103 वर्तमान में 30 अन्य देश WTO की सदस्यता प्राप्त करने की प्रक्रिया में है इस संगठन में कुछ शेत्रों पर विशेश ध्यान दिया गया है जैसे सेवाओं का व्यापार विदेशी निवेश को फ्रोथसाहन पेटेटों का संद्रक्षन विश्व्यापार से सम्मझित बढ़ादों का निवारण टैरिफ में कमें डबियो टी ओ में समझोटों से विश्व्यापार में व्रद्धी होती है विकाश शेल देशों को अधिक विदेशी निवेश पत्तक्णिकी सहथा प्राप्त होगी तता उनके आर्थिक विकाश में व्रद्धी होगी WTO संसार के विभिन देशों के बीच अंतराश्रे व्यापार को प्रोचसाहित करने तता सीमा शुल्क के बंधनों को कम करने के लिए किया गया है आवर्शक सिध्धान तता नियमों से सम्मंदित बहु पक्षु समझोता है यह एक बहु पक्षु संधी है जो अंतराश्रे व्यापार को प्रोचसाहित इवं इसके नियमों का निर्धारण करता है आए देखते हैं विश्वे व्यापार संगठन की विशेष्टा है जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यह कुछ विशेष्टा हैं आपको स्क्रीन पर दिखाई जा रही है पहली है यह एक अंतराश्रे संगठन है जो बहु पक्षु व्यापार को बढ़ावा देने के लिए कारे करता है दूसरा इसे गैट के स्थान पर बनाया गया है तीसरा यह स्वतंत्र अंतराश्रे व्यापार को बढ़ावा देता है यह टैरिफ वग्या टैरिफ जैसी बाधाओं को खत्म करने पर जोर देता है चौथा इसका वैधानिक अस्थित्व है इसमें कुछ नियम वो प्रावधान होते हैं इन नियमों वो प्रावधानों के द्वारा यह सदस्य देशों के मद्य अंतराश्रे व्यापार की बाधाओं को कम करता है ये नियम सदसे देशों द्वारा आपसी सहमिती से बनाये जाते हैं WTO के सदसे देशों द्वारा कियेंगे समझोते सभी सदसे देशों पर लागू होते हैं कोई सदस्य देश उन समझोतों का पालन नहीं करता तो उसकी शिकायत विवाद निप्टारा समीति को की जा सकती है WTO के अंतरगत वस्तू व्यापार सेवा व्यापार बौधिक संपत्य अधिकारों का समरक्षन विदेशी निवेश आदिश आमिल है अंतराश्री मुद्रा कोश और विश्व बैंक की तरह WTO पर किवल विक्सित देशों का ही नियंदरन होता है WTO विक्सित देशों के एजेंट की भाती कार्य नहीं करता और WTO के सभी सदस्य देशों को एक समान वोटिंग अधिकार दिये जाते हैं इसमें एक देश को एक वोट देने का अधिकार होता है WTO को एक बड़ा सची वाला है और इसका संगठान आत्मक धाचा बहुत विशाथ है आई अब हम देखते हैं विश्व वियापार संगठान के उद्देश क्या है तो अबजिक्टिफस ऑफ WTO गरम देखें तो उसके प्रात्मिक देश जो है वो नए विश्व वियापार समझोते को लागू करना है और बहु विपक्षिय वियापार को बढ़ावा देना है अंतराश्य वियापार में टारिफ और ग्यार टारिफ रुकावटों को दूर करके स्वतंत्र वियापार को बढ़ावा देना है विश्व व्यापार को इस तरह से बढ़ावा देना है कि प्रत्यक सदस देश उससे लाभानवित हो या आशक्त करना की अलपविक्सित देश भी अंतराश्रे व्यापार के विस्तार से लाभानवित हो खुली विश्व व्यापार प्रणाली की सभी रुकावटों को दूर करना तता विश्व व्यापार को आर्थिक विकास के लिए प्रयोग करना उभोखताओं को लाभानवित करने के लिए सभी देशों में प्रतिसपरधा को बढ़ावा देना विश्व में रोजगार के स्तर को बढ़ाने के लिए उत्पादन के स्तर तता उत्पादक्ता को बढ़ाना संसार के संसाधनों का अधिक्तम मातरा में विस्तार करना तता उनका अनुकूलतम प्रयोग करना विश्व की जनसंख्या के जीवन स्तर में सुधार लाना और सदस राष्ट्रों के आर्थिक विकास की गति को तेज करना अति गरीव राष्ट्रों के विकास के लिए विशेश प्रयास करना विश्व व्यापार संगठन के उद्देशों को जानने के बाद अन्तिम इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक हम कवर कर रहे हैं विश्व व्यापार संगठन के कारियर फंक्शन्स ऑफ डाव्यू ची अंतराश्रे व्यापार में ट्रैरिफ और गया ट्रीफ रुकावटों को करने के लिए नियम बनाना विश्व व्यापार संगठन के समझोतों को पूरा करने के लिए इन्हें लागू करना और अंतराश्रे व्यापार का प्रश्रसन करना विश्व व्यापार नीती निर्मान में समन्वे लाने के लिए अंतराश्रे मुद्रा कोष ता विश्व बैंक को सहयोग देना विवाद निप्टारा समीती की सहायता से सदस्य देशों के अंतराश्ट्री व्यापार सम्मंदी जगणों को निप्टारा करना सदस्य देशों की आर्थिक नीतियों व्यापार सम्मंदी नीतियों का पुनरावलोकन करना और सदस्य देशों को विदेशी व् और अंतिम व्यापार उदारी करण के लिए कार करें तो बच्चों इस तरीके से हमने डब्लू टीओ और इस चैप्टर को अंतराश्री वेवसाय को समाप किया आश्र है आपको यह चैप्टर अच्छी तरीके से समझना होगा धन्यवाद